लेमन ग्रास या मेडिसिनल प्लांट है का इस्तेमाल ट्रीटमेंट में किया जाता है बैक्टीरिया से लड़ने के लिए उस उजन को दूर भगाने के लिए कि जो व्यक्ति लेमन ग्रस अश्चिंशर आल का सेवन करता है बढ़ा हो श्रीर में कोलोस्टरॉल है ब्लड में कोलोस्टरॉल यदि बढ़ा हुआ है तो वो कम होना शुरू हो जाता है किडनी को हेल्दी रखने में भी लेमन ग्रस के फाइदे देखे जा सकते हैं बचने के लिए भी लेमन ग्रस अश्चिंशर आयो हो और से लेके पेर तक एकितनी सारी बिमोरियों में विडियो की तरफ नमस्कार साथियों यह साथ इस इसके लंबाई है वो जो सामाने घास है उससे थोड़ी बड़ी होती है बहुत जादा खुश्बू होती है ज्यादतर यह जिसे हम चाय में अध्रक का इस्तेमाल करते हैं वैसे ही इसकी खश्बू कुछ लोगों के लिए बहुत अच्छी उनको लगती है वो चाय जो है 75% सित्रल पाया जाता है जिससे इसकी जो महग है वो बिलकुल नीमू जैसी होती है तो बहुत सारे हैं ट्रिंग्स में या जो हमारे जेली प्रडूक्स है उन्हें भी हम लमन ग्रास श्रींच और ऑल का इस्तेमाल करते हैं लमन ग्रास श्रींच अउयल में कई सारी मे अंदर है एंटी इंफ्लामेट्री यानि शरीर में कहीं भी सूजन है उस सूजन को दूर भगाने के लिए लमन ग्रास श्रींच और का इस्तेमाल किया जाता है लमन ग्रास श्रींच में है हाइपो कोलेस्ट्रोलेमिक असर यानि दो रिसर्चिस से पता चला NCBI की लमन ग्रास श्रींच और का सेवन करता है तो जो इदे बढ़ा हुआ शरीर में कोलेस्ट्रोल यह बढ़ा हुआ है तो वह कम होना शुरू हो जाता है इतना ही नहीं एक रिसर्च पर तो साफतोर से बताया गया है कि लेमन ग्रास का इफक्ट है वह डाईशन सिस्टम में बह बहुत असको फाइदा है इसके अलावा जो सकी खुश्बू से भी यह कुछ लोग है कि रिंको चाहे नहीं पसंदे चाहे नहीं पीते हैं तो जलासा भी वह इसको लगा लें या अरोमा लेंप्स में इसकी खुश्बू को जब लेते हैं तब अब जो गेस्ट्रिक जब को इसका सेवन करता है तो ऐसे इस्तती में व्यक्ति को बार बर युरिन जाना होता है कि जो बार बर युरिन के लिए जाते हैं तो बार बर जाने से क्या होगा कि जितने भी टॉक्सिंस हैं वीजाती द्रवे हैं वह युरिन के रास्ते शरीर से बाहर निकल जाते हैं तो किडिनी के सॉस्ते के लिए भी बहुत अच्छा है और एक चीज़ और कि जब भी जिसकों भी किडिनी स्टोन होते हैं तो जो भी मैडिसन्स दी जाती है किडिनी स्टोन में वो सारी के सारी डायूरेटिक के गुड़ वाली होती है तो क्यों नाम लैमन ग्रास अशिंशल छुड़ में एंटी कैंसर जोन पाई जाती है यानी यह कैंसर के बचाव और रोक ताम दोनों में यह मदध करते हैं तो आप चाए बना की सकते हैं यह किसी बी रूप में जब लामन गर्स अशिंशल ऑल करते हैं तो जो कैंसर से वो बर्नी शुरू हो जाती है एक बचाव ह इसका काम क्या है यह एक्टरी जितने भी फैट इसे हैं इनकी यह कारे करने की चंगता को पढ़ा देते हैं जब यह कारे तेजी से करते हैं तो मोटापा भी तेजी से कम होने लगता है तो जो लोग ओवर्वेट हैं उबीज है उनके लिए लामन गास बहुत जादा फादेमं जाएगा सुजन अटब जाएगी तो यह बहुत ही बैनिफीशल है ओवर्वेट और ओबीज लोगों के लिए लामन ग्रास पर अधारित एक रिसर्च में साफतोर पर यह बताया गया है कि लामन ग्रास में फाइबर है कार्बो हाइड्रेट्स हैं वैटमीन A, B और C हैं यह यह सारे के सारे मिलकर रोगट-प्रति रोदक चंता को बढ़ाते हैं इम्मुनटी को स्ट्रोंग करते हैं और दूसरी रिसर्च में यह बता चला कि लामन ग्रास में हैं एंटी ऑक्सिदेंट गून तो एंटी ऑक्सिदेंट की वजह से भी जो इम्मुनटी पावर है वो स् इसकी आप कुछ बूदे डिफ्यूजर में डाले और ये तो एक अरूमा थरापी हो जाएगी क्योंकि इसमें सेजिटिटिव एफेक्ट है हाइपर तो ये कम करता है और नीद लाने में मदद करता है एक ज्यानिक अध्यान में तो ये भी पता चला है कि गर्थिया की समस्या क को दूर करने के लिए लेमंग्रेस अशेंशल बहुती ज़्यादा फाइदेमंध है एक्चुली जब भी किसी व्यक्ति को रूमेटर अर्थराइटिस होती है गाउट होता है तो जो जॉइंट में पेन आ जाता है सूजन आ जाती है अकड़न और चकड़न ने लगती है तो यह बहुत ज़धा बैनीफीशल है रोमेटर अट्राइटिस के केस में गाउट के केस में यानि लग्या के केस में इतना नहीं दिप्रेशन से लड़ने में भी लमनग्रस अशेंशल आइल की बहुत जादा फाइदे हैं क्योंकि एंटिप्रेशन परपर्टीज है लमनग्र साथ में है तो वो लामन ग्रास की चाय बना कर पी सकते हैं और अपने मान से अफसाथ को दूर कर सकते हैं लामन ग्रास अशिंशल आइल एक नर्वाइन टॉनिक की तरही काम कर सकता है यानि कि हमारी नर्वस सिस्टम के लिए एक बहुत ही अच्छा है कि इसमें पाया जाता है या लामन ग्रास की जब वो चाय बीते हैं तब उने बहुत ज़ाधा होता है आयृगदा में तो रस्पिडिर्य डिस ओडर Currents में बरसों से इस्टिमाल हो रहा है लमन ग्रास क्योंकि इसमें है वेटमिन सी तो कहीं पर भी जो रेस्पेटरिटर ट्रैक है इसमें कहीं पर भी कोई ब्लॉकेज़ है बहुत जदा म्यूकल्स का जमावड़ा हो रहा है फ्लू है शुआस लेने में कटनाई हो रही है बृतिंग डिफिकल्टीज है ऐसमा है ऐसे को पर चुचरापन लगता है एंग्जाइटी उसकी बढ़ जाती है सिर में दर्द रहने लगता है वह हाइपर-इमोशनल हो जाता है बहुत ज्यादा चिंदित सांस्ट्रस में रहने लगता है तो लामन ग्रास अशेंशल आई में मैंगनेशियम है जो इन सारी कम्यों को प क्योंकि इसमें हैं एंटी डापर्टिक प्रपर्टीज तो वह लोग जो जिनका खाली पेट या भोजन के बाद शुगर लेवल हाई हो जाता है इसके सेवन से शुगर लेवल कम होना शुरू हो जाता है लामन ग्रास के गुण इसकिन को बेदाग और पिंपल स्प्री करने ओने से सब्सक्राव में कर देती है दूसरा इसमें है स्क्र萌 और वे wedश्रस को कम कर थी है और मुहासो को पड़ने से रोकती है तो सातियों आजमने जाने लामन ग्रास on AP té बारे में इदि आपको भी आफशक्ता है तो निगा डालिए एक स्क्रीन पर एक वेबसाइट की लिंक है संभवक्यो डॉट कॉम यह लामन गर्स अशेंशे पाल आप यहां से भी मंगा सकते हैं कैसे यूज करना है इसको तो एक कुशल चिकिस्सक की निगरानी में आप इसका कर सकते हैं कंसल्टेशन के लिए वेबसाइट पर ही बुक एन अपॉइंट्मेंट का ओप्शन है आप अपना अपॉइंट्मेंट में बुक कर सकते हैं डिरेक्ली मेरे से बात हो जाएगी जन्हित में इस वीडियो को दिख से अधिक शेयर करिया का ताकि आपकी वज़े से बहुत लोगों की हेल्प हो सके आज के लिए बस इतना ही मिलते हो किसी और वीडियो में किसी और नई बात के साथ तब तक के लिए मुझे आगया दीचे नमस्कार